कि अच्छे नंबर 15 खतम कर देंगे है ना तो सारी चीज़ हो जाएंगी आज जुद्र से फर्टिलाइजेशन कैसे होता है कहां होता है होता है कैसे होता है सारी चीज़ आज अब कर लेंगे सबसे पहला आज का टॉपिक है फर्टिलाइजेशन जहां होता है है वो साइट्टो फिरलाइजेशन होई यह और टब से निकल जाए ठीक है ऑवरी से वह तक पहुंच जाता है ठीक है तो यह होता है बहुत इंपोर्टेंट है अगर वो पूछ ले कि होता कहां है एक्जैक्टली तो एंपिला रीजन में फैलोपियन ट्यूप के लिए नेक्स आते है फैटिलाइजेशन इस दा नेच्रल राइप प्रोसेस है ना देखिए फैटिलाइजेशन क्यों जरूरी है तो फैटिलाइजेशन एक ऐसा लाइफ प्रोसेस है विच इस करीड आउट बाइद फीजन ऑफ बोथ मेल और फीमेल गैमिट के फीजन के बाद जो प्रोटक्ट बनता है यह उफ्प्रिंग वो इस प्रोसेस को कहते है पटिलाइजेशन चीक है विच रिजर्ट इन कोईटज फीमेल के मेल इतने सारे स्पर्म होते हैं कि मतलब बहुत सारे म्लियन सोफ बोते हैं एक बाहर के क्याइजेशन इस आते हैं फेलोपियन ट्यूब, only a few sperm will succeed in reaching the opening of the फेलोपियन ट्यूब, कहां जाएंगे वो, उनको कहां जाना है, उनको जाना है, एंपिला रिजन में ठीक है, तो जो वो होती है न, फेलोपियन ट्यूब, महां की opening में कुछ ही जा पाते हैं, सारे नहीं जा पाते हैं, किसी की शेल अलग होती है, किसी का साइस अलग होता है, तो कुछ भी रीजन हो, लेकिन बहुत कम अलग जा पाते हैं, बागी रह जाते हैं, ठीक है, नेक्स्ट, दा सेकेंट्री उस साइड, रिलीजिस फॉम ना मैचियोर ग्राफिकन फॉलिकल, और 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 एंटर फिलोपियन ट्यूब, वेर तो आजाए, तो हो सकता है, फैटलाइजेशन अगर नहीं होगा, ठीक है, 24 आउर्स के बाद, वो क्या, वो डीजनेट होना स्टार्ट हो जाता है, जो होता है, वो 24 घंटे के बाद, डीजनेट होना स्टार्ट हो जाता है, तो 24 घंटे में अगर हो गया, तो प्रफिकल हो जाते है ठीक है नेक्स आते हैं इस ऐसे होता है और फॉतलिजिएजन यह ओवं के बाहर वाली लेको जी है पहरी बैड लाइन पेस उसके बाद क्या है जोना पैल्यू सीडा आना जोना बैलू सीडा और इस पर ना रेडियाटा यह कोरम रेडियिटा है सबसे बाहर वाली उसके बाद जोना पैल्यू सीडा और अंदर वाली है है कि इसकेपार बैल्यू सीडा尧ू कifully फ्रेस दाने मोतो क्रोस कर लें लेकिन जोना पैल्यू सीडा एक ऐसी लियर है है ना कितने जाने चाहिए कितने नहीं जाने चाहिए कौन चानल जाएगा को नहीं जाइगा सारी चीज़े control by zonar value c down this is the fertilization how the fertilization takes place होना चलिए next आते हैं menstrual cycle क्या होता है menstrual cycle अगर चोबिस घंटे तक पाडलाइजेशन ना हुआ तो वो यूट्रस की जो लाइनिंग होती है वो शेड होना स्टार्ट कर देती है तो जो ओवा है वो चेंज हो जाता है कॉर्पस लूटियम में और जो मैं अन्डोमेट्रियम में वो शेड हो जाएगी इन फोर्म अफ बल लाइफ में चेंज होते रहते हैं ठीक है एक बोडि में पूरी लाइफ टाइंड चेंज होते रहते हैं तसाक्यल ऑग दीस जेंजर अगर इंग्वमेट्प्री मन्थ पॉसिटिवली पुसीवल में नियूट बिनेंज होनगे मैस्ट्वल सैटल उसके बाद वर ऑन ओमी उस अगर नहीं होता है तो जो एंडोमेटियम लाइनिंग है वो शेयर गुना स्टार्ट हो जाती है उसके बाद इनगर मैंस्टिवेशन स्टार्ट होता है उस Lazio होता है तो जो इसम एक सब्सक्राइब मैंस्टिवार साइकल की जब पहली बात मैंस्टिवेशन होते हैं उसको हम मिनार्क बोलते हैं और यह जब विमन कोई 50 year of age हो जाती है उनकी 50 साल हो जाती है यह कुछ में यह थोड़ा extend हो जाता है है उसको हम menopause बोलते हैं तो जब रुख जाते हैं menstrual cycles उसको हम menopause बोलते हैं the ending of the situation is known as menopause which takes place at the range of 50 अब एसने की exact 50 पर हो जाएगा किसी किसी में 50 पर हो जाता है कोई कोई extend कर देता है किसी में थोड़ा सा पहले हो जाता है तो यह होता है menstrual cycle अब इसमें phases कौन-कौन से होते हैं वह देख लेता है menstrual cycle में सबसे पहला होता है menstrual phase day one uterus lining which is prepared for implantation uterus की lining जो कौन सी है endometrium वह किसके लिए तयार की रही थी अंदर वाली line जो है वह तयार हुई थी implantation की रहे लिए implantation तो हुआ नहीं इसी लिए वह shed होना start कर देती है starts to shed which lasts three to five days तीन से पांस जिन तक वो shed होती रहती है ब्लड के form में follicular phase second phase follicular phase in this phase the primary follicle starts developing into a mature graphical follicle तो जो primary follicles थे वो mature होने लग जाएंगे और बना देंगे graphian follicles ठीक है the endometrium also start proliferating proliferating मतलब वापिस से बनना start हो जाती है है ना एक बार वो shed हो गई उसको वापिस भी तो बनना पड़ेगा अगले month के लिए उसको prepare होना पड़ेगा इसलिए वो वापिस से start हो जाती है बनना उसके बाद the uterus starts repreparation or for another pregnancy uterus फिर से start कर देगा दूसरी प्रिगनंशी के लिए ओवा बनाएगा और एक month में 30 days में एक ही ओवा दिलाइस होता है from the ovni ना from the each ovni ठीक है next आता है ovulatory phase mid second phase this is the phase in which ovulation takes place that is day basically 14th day पर जिस दिन से menstruation होते हैं उससे मिला कर 14th day पर होता है ovulation यहां पर उन्होंने approximately value लिखी है 13 से 17 दिन के अंदर अंदर ovulation हो जाता है basically the end of the follicular phase along with the ovulation period defines the fertilization period last आता है utl phase इसमें क्या होता है post ovulation अब ovulation तो हो गया ovulation के बाद क्या या changes आते हैं वह है ठीक है post ovulation phase where the fate of the corpus luteum is decided ठीक है corpus luteum decide होता है उसका fit next है if fertilization occurs pregnancy starts अगर fertilization हो जाएगा pregnancy start हो जाएडी if fertilization does not occur it marks the onset of another menstrual cycle अगर नहीं हुआ तो दूसरी menstrual cycle start हो जाएडी तो यह cycle चलता रहता है in the human female body देखें यह है पूरा डाइग्राम अब आपको समझ में आ जाएगा है ना अब चांब जाएगा समसे पहले है phases of ovulation cycle दो होते हैं follicular और luteal ठीक है फिर आते हैं gonadotrophin hormone level जो क्या search जिनका सर्च क्या दिखाता है ovulatory period तो देखें पहले episode सही था नॉर्मल साथ दोनों एकदम सही जा दे अच्छानक से utonizing hormone peak पर चला जाता है एक search दिखा देता है तो क्या होगा जब search होता है that means की ovulation हो गया ovulation हो रहा है पिर जैसे जैसे वह ovulation हो जाएगा वाभी सब नीव सी location में जहाँ था पिर आते हैं जो ग्राफिंग फॉलिकल बनता है जो कॉर्पस ब्यूटियम बनता है विलेशन होता है तो सारी चीज़े आती है प्राइमरी फॉलिकल थे उन्होंने क्या बनाया ठीका ठीका से बनता है एंट्रम और एंट्रम से होता है विलेशन एंट्रम से रिलीज होता है और वह कर देता है अगर इस पीरियड में जब यह वाला पीरिड है अगर यहां पर स्पर्म आ जाए तो 24 घंटे तक तो रहेगा चाहिए चोबिस घंटे तक रहता है अगर स्पर्म आ जाता है फंट्रम हो जाएगा अधर्वाइस यह आगे बढ़ जाएगा ठीक है जो कॉर्पस लोटियम का फॉर्मेशन होगा फिर मैचियोर होगा कॉर्पस लोटियम और लास्ट में यह बना लेता है कॉर्पस एल्टी में जाता है टिक है से गिए होगा की तो नहीं ऐस तरुपस पिर-अधर श् Burgi पीक पे होंगे except progesterone जब ovulation होता है तो estrogen भी पीक पे होता है और inhibin भी एकिन प्रोजिस्टरोन नहीं होता प्रोजिस्टरोन जब corpus radio के टाइम पर तब वो पीक पर दिखाता है तब वो सर्च दिखाता है ठीक है तो यह होता है पूरा मेंस्ट्वाल पेस्ट्वाल साइकल ठीक है तो जीरो से बंडे में अगर यहां पर कि जीरो से पाइड यहां पर चलता होता है मेंस्ट्वेशन इस फॉर्टी देपर ना तो थर्टीन से लेकर सेवेंटीन तक उविलेशन कभी भी हो जाता है उसके बाद अगर वह नहीं हुआ तो आपना फिर से स्टार्ट करतेगा फॉर्टीन डेस का गैप लेकर ठीक है तो यह होता है पूरा मेंस्ट्वाल साइकल नेक्स आते हैं हैं इंप्लांटेशन अगर अगर हो जाता है तो होता है इंप्लांटेशन जिक है तो क्या बाता है इंप्लांटेशन को यह सब्सक्राइब ओवंग और स्पंग फ्यूजन हुआ उसके बाद बनता है मौलीला ठीक है तो क्या ही सब्सक्राइब कि फ्यूजन के बाद मौलीला इंदा स्टेज विद एक टो 16 ब्लास्टोमेर यह इस इस वेरी इपॉर्टेट कि कब क्या कॉमसी सेज होती है कि कितने ब्लास्टोमियर होते तेहना 8-16 blastomere in the embryo उसके बाद the blastocyte is formed due to continuous division after the modula stage अब division तो चल जा रहेगा क्योंकि जब division होगा तभी embryo बनेगा तभी fitness बनेगा फिटर से embryo बनेगा embryo से बच्चा होनेगा तो यही होता है पूरा the blastocyte is formed due to continuous division after the modula stage at this stage blastomere get arranged in the outer layer जिसको हम trophoblast बोलते हैं तो outer layer पर वो arrange हो जाते हैं क्या blastomere है ना जो trophoblast कहते हैं जिस layer को उस पर arrange हो जाते हैं and inner cell forming inner cell mass तो दो लेयर होती है पहली जो बाहर वाली वो trophoblast बना लेगी अंदर वाले inner cell mass the trophoblast get attached to the endometrium lining of the uterus and the inner cell mass differentiated into the embryo देंके क्या हुआ होगा दो चीज़े हैं दो लेयर हैं यह है inner cell mass और यह है ट्रोफो ब्लास्ट तो यह ट्रोफो ब्लास्ट तो यह ट्रोफो ब्लास्ट यह तो एंडोमेड्रियम की लाइनिंग से अटाइच हो जाएगी ठीक है तो एंडोमेड्रियम अटाइच लेकिन यह जो इनर सेल मास है यह करवार्ट हो जाएगा इंटू दाफीटस पेटस क्या होता है वह एंटाइच और इनर सेल मास सेही बनता है अब देखेए इनर सेल मास उसने इतनी सारी चीज़ें बना लेता है आगे डिमिजन होता रहता है चलता रहता है चीक है उसके बाद फिर जो ब्लास्टोसीस वो एंपेटिट हो जाते हैं into the endometrium as in dividing uterine cell completely covering it फिर आते हैं this process is not implantation, implantation दीके आपको नाम ची क्या समझ में आ रहा है कुछ ना कुछ चीज embedded हो जारी होगी है ना कुछ ना कुछ implant हो जा रहा होगा तो ट्रोफो ब्लास्ट implant हो कहां endometrium में चीक है और inner cell mass क्या बनाएगा fetus अब fetus आपके डिवाइड होगा वो अब ग्वेशन दिखाएगा और सारी चीज़े बना लेगा चलिए next आते हैं parturation अब delivery of embryo या फिर नहीं कह सकते है delivery of child is known as parturation चीक है the process of child birth is known as parturation parturation is initiated by neuroendocrine signal तो ऐसे नहीं होता है पहले signal सारी चीज़े होती है हमारे बोडी में तक जाकर parturation होता है neural signal neural parturation signal होता है तो वो जाएगा किस के पास brain के पास brain क्या दिखाएगा changes दिखाएगा जैसे oxytocin release होंगे oxytocin नों बता है न कहां से रिलीज होता है brain से ठीक है ब्रेंगे पिट्यूट्री ग्लाइंसे तो पिट्यूट्री ग्लाइंसे oxytocin तो oxytocin from the pituitary gland बहुत इंपोर्टन है कहां से रिलीज हुआ कब रिलीज हुआ तो oxytocin release होता है from the pituitary gland at the time of parturation contraction become stronger and stronger as more oxytocin is secreted resulting in childbirth जैसे-जैसे oxytocin release होता है तो यह क्या दिखाता है यह जो contraction होता है वो शो करता है तो जैसे-जैसे oxytocin release होता रहेगा contraction पढ़ता रहेगा और childbirth हो जाएगा ठीक है after the infant the placenta is also delivered तो placenta क्या होता है यहां कोई अच्छा सवाद है what is placenta देखे placenta कह सकते कि एक medium है जिसके तुरू मीडियम तुरू बिच मदर और फीटस कम्यूनिकेट्स कम्यूनिकेट्स तो यह एक मीडियम है जिसके तुरू अबिच्छेंज बाइट ना फीटस कम्यूनिकेट्स करते हैं आपस ना वहीं से एक्सचेंज ऑफ गैसे होता है महीं से एक्स्ट्री प्रोड़क्ट्ट्स एमदर में जाएगा मदर से बाहर आ जाएगा तो सारी चीज़े ब्लड़ भी वहीं से प्रवाइड होता है फीटस ना तो वह कुछ दिनों के लिए प्रिजर्व भी की जाती है कहीं कहीं तो क्यों की जाती है क्योंकि उसके पास होते हैं स्टैंप सेल्स जो बहुत काम के होते हैं विच कैन भी यूज़ इन दा फ्यूचर टुक्योर डिस इस नोट अल्ली ऑट परसें बाट आउस दा तो न legal डूक्तर एंजेक्ट ऑक्सिटोसिन बीड ब इन्जेक्षाओं के लिए ऑक्सिटोसिन का इंजेक्शन घाल घालें के लिए यूक्याद डूक्त रिच्षण करवा हैं सकानि तुरू उसको insert कर दें दें और बोडी फिर आते हैं Lactation period क्या होता है Increased secretion of prolactin from the pituitary gland induces milk production in the memory gland so lactation period क्या होता है basically production of milk in the memory gland कहां से होता है यह होता है pituitary से release होता है प्रो-lactin कहां से release होता है pituitary से तो क्या करवाता है milk production यह होता है lactation अब जो release होता है milk from the initial six month तो शुरू के 6 महीने में जो मदर से milk secret होता है उसमें एक बहुत बढ़िया चीज होदी है that is colistrum बहुत इंपोर्टन है colistrum क्या होता है yellowish color का होगा यह लो color का होगा colistrum it is the first form milk from the memory blend yellowish color का होगा उसके बाद it is rich in antibodies and proteins and essential for the immunity of infant इसलियो बोला जाता है कि बेवी को मदर का milk की फिलाना चाहिए ना क्यूंकि उसमें इतनी सारी antibodies होती है इतनी सारी vitamins जो जो बेवी के लिए जरूरी चीज़े होती है वो सारी की सारी present होती है colistrum में तो अगर यह ठीक है तो बेवी को आगे भी problem नहीं होती है चलिए तो आज हमने पूरा chapter cover कर लिया इसके अलावर कुछ नहीं बजा आज होप आपको सारी चीज़ समझ में आई होगी आज यह पूरा एच एपी सी लेवर्स पूरा complete हो गया है तो मिलते हैं अगली किसी वीडियो में तब तक आप अपने ध्यान लगे और ड़ने की है कि अब आगा जब फान में से इंडिया लाइव है आपके साथ थैंक यू आपके सारी